नमस्कार, आपके साथ मैं Reena Jha Baliyan. देश में एक बार फिर से Notebandi कर दी गई है और इस बार 2000 रुपए के नोट पर बैन लगाया गया है। वो 2000 का नोट जो कि आप सेव करके रखते थे, लेकिन अब आरबीआई ने इस पर बैन लगा दिया है। लेकिन पैनिक होने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी फिलहाल इसका इस्तेमाल किया जाता रहेगा, लेकिन आपको मौका दिया गया है, एक समय सीमा तय की गई है कि आप अपने नोट को बदलवा सकते हैं बैंक में जाकर। इसके लिए 23 मई से लेकर 30 सितंबर तक का समय दिया गया है। आप बैंक में जाइए और अपने नोट को एक्सचेंज कर लीजिए, लेकिन याद रहे कि एक बार में सिर्फ आप 10 नोट को ही बदलवा सकते हैं, यानी कि 20,000 नोट ही आप एक्सचेंज कर सकते हैं। अब ऐसे में कई सवाल लोगों के जहन में कौंध रहे हैं कि आखिर इसे कैसे करना है, ये फैसला लिया क्यों गया है, कैसे आप बैंक में जाकर इसे एक्सचेंज करवा सकते हैं, इसका प्रोसेस क्या है। तो तमाम सवालों के जवाब आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि आरबीआई ने कहा क्या है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये कहा है कि जो 2000 के नोट हैं उस पर बैन लगा दिया गया है, यानी कि अब इसे मार्केट में नहीं निकाला जाएगा। जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि साल 2018 और 19 में ही इसकी छपाई जो है आरबीआई ने बंद कर दी थी। 2016 में जब Notebandi हुई थी, जब 500 रुपए और 1000 रुपए के नोट पर बैन लगाया गया था, नए नोट के तौर पर 2000 रुपए का जो नोट है इसे लॉन्च किया गया था, लेकिन 2018 से 19 में ही इसकी छपाई बंद कर दी गई थी। इसके बाद अब आपके जहन में सवाल ये होगा कि आप अपने नोट को एक्सचेंज कैसे करवा सकते हैं बैंक में जाकर, इसका प्रोसेस क्या है। तो आपको बता दें कि इसके लिए आ, सबसे पहले आप ये समझिए कि जो तय समय सीमा क्या है, 23 मई से लेकर 30 सितंबर तक आप बैंक में जाकर इजीली इसे एक्सचेंज करवा सकते हैं। और याद रहे कि एक बार में सिर्फ आप 10 नोट ही बदलवा सकते हैं। अब आपके जहन में ये भी सवाल होगा कि आखिर आरबीआई का ये फैसला लागू कब से हो रहा है। तो देखिए, इसके लिए कोई समय जो है वो आरबीआई की तरफ से नहीं बताया गया है। इसका मतलब ये है कि जब इसका अनाउंसमेंट, यानी कि अब अनाउंसमेंट जो किया गया है तत्काल प्रभाव से ये लागू हो चुका है, यानी कि आपके पास जो पैसा रखा हुआ है आप इंतजार बिल्कुल भी मत कीजिए। जैसे ही आपको समय लग रहा है आप बैंक में जाइए और अपने 2000 नोट को बदलवा कर आप उसका एक्सचेंज जो पैसा है वो वापस ले सकते हैं, क्योंकि अगर आपने देरी भी की तो इसमें आपको ही खामियाजा उठाना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके से 30 सितंबर तक का समय दिया गया है आप अपने नोट को बदलवा सकते हैं। अगर इससे देरी आप करते हैं तो जो आपके पास पैसा रखा हुआ है, यानी कि 2000 रुपए का जो नोट आपने अपने पास रखा है वो किसी भी कीमत का नहीं रह जाएगा। इसीलिए बिना देरी किए आप बैंक में जाइए और इसे आप एक्सचेंज करवा लीजिए। अब आरबीआई ने जो ये अनाउंसमेंट किया है, ये फैसला लिया है, इसका बाजार में कितना असर और कैसे असर देखने को मिल सकता है, तो आपको इसे इस तौर पर समझना होगा कि देखिए फिलहाल तो ये कहा जा रहा है कि ये वैलिड है, यानी कि अगर आप मार्केट में जाकर खरीदारी अगर 2000 रुपए से करना चाहते हैं, इस नोट से करना चाहते हैं, तो आप इजीली कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि जो व्यापारी हैं वो बड़े अमाउंट में पैसों का लेन देन करते हैं, ऐसे में व्यापारियों पर सबसे ज्यादा इसका असर पड़ने वाला है, यानी कि अगर आप उन्हें जाकर पैसा देते हैं, ये नोट देते हैं, तो वो लेने से कतराएंगे, यानी कि सबसे बड़ा झटका यहाँ व्यापारियों को लगा है। अब आपको बताते हैं कि ये किन लोगों पर लागू हुआ है, क्योंकि कई लोगों के जहन में ये भी सवाल होगा कि शायद हो सकता है कि ये कुछ-कुछ लोगों पर ही, आ, इसे अमल में लाया गया हो, लेकिन ऐसा नहीं है, ये हर किसी पर लागू हो गया है, यानी कि चाहे वो आम हो या फिर ख़ास। अगर आपके पास 2000 रुपये का नोट है तो आप इसे समय रहते एक्सचेंज करवा लीजिए, नहीं तो ये किसी भी कीमत का नहीं रहेगा। है कि आखिर इसे क्यों लागू किया गया है और किस पॉलिसी के तहत इसे लागू किया गया है, तो बता दें कि क्लीन नोट पॉलिसी जो चल रही है इसका मतलब ये है कि नोट को बिल्कुल साफ सुथरा रखना है। नोट पर कई दफ़ा क्या होता था नोटबंदी से पहले कि उस पर कोई भी पेन से या किसी भी चीज़ से, इंक से वो लिखने की कोशिश करते थे, जिसकी वजह से नोट पूरी तरीके से ख़राब हो जाता था, रंग उड़ने का डर था। इसीलिए ये पॉलिसी चलाई गई और इसी पॉलिसी के तहत ये फैसला आरबीआई ने लिया है। अब कई लोगों के ये भी सवाल आ रहे हैं कि जो आरबीआई ने ये फैसला लिया है तो क्या ये सरकार ने अपनी कुछ गलती जो हुई थी उसे सुधारने का काम किया है? तो इसके लिए आपको ये समझना होगा कि देखिए 2016 में जब नोटबंदी की गई थी उस समय पर 500 रुपए का नोट और 1000 रुपए का नोट जो है वो बैन कर दिया गया था। नए नोट के तौर पर 2000 रुपए का नोट लॉन्च किया गया था, लेकिन अब क्योंकि 2018 से 2019 के बीच में आरबीआई ने इसकी छपाई यानी कि इसकी प्रिंटिंग बंद कर दी थी और इसे माना जा रहा है कि इसे भूल के तौर पर सुधार के लिए सरकार ने ये कदम उठाया है। 2000 रुपए का नोट जो है वो हमेशा से सुर्खियों में रहा जब से ये लॉन्च हुआ था। कई लोग इसे लेकर अलग-अलग दावे करते नजर आए, चाहे वो आम हो या फिर सियासी दल के नेता हो। 2000 रुपए के नोट को लेकर कई बार वो सवाल उठाते रहे, संसद से बाहर, संसद के भीतर भी इसे लेकर कई बार सरकार से सवाल भी पूछे गए। लेकिन क्योंकि जब इस पर संशय पैदा लोगों ने करना शुरू किया उसके बाद ये फैसला लिया गया 2018 से 19 में इसकी प्रिंटिंग पूरी तरीके से बंद कर दी थी और अब जाकर आरबीआई ने यह बड़ा फैसला लिया है कि अब इसे सर्कुलेट करने से रोक लगा दी है। अब आरबीआई ने जो ये फैसला लिया है 2000 रुपए के नोट पर जो रोक लगाई गई है, ऐसे में सरकार का ये कदम इस तौर पर देखा जा रहा है कि जो काला धन जमा करने की कोशिश कर रहे थे ऐसे लोगों पर सरकार ने ये बड़ा चोट किया है, बड़ा प्रहार किया है, क्योंकि आम लोग इसे आम तरीके से इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन जो काला धन इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे थे उन लोगों पर सरकार का ये बड़ा अटैक के तौर पर देखा जा रहा है। हालांकि अब इसे लेकर सियासत भी देश के भीतर शुरू हो चुकी है, लेकिन देखना होगा कि आगे चलकर इस पर किस तरीके से कदम उठाए जाते हैं और लोगों का किस तरीके का रिएक्शन सामने आता है। आपका इस नोटबंदी को लेकर क्या कुछ कहना है, क्या कुछ आप इस पर रिएक्शन देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर दीजिएगा, क्योंकि 2016 का जब वो दौर याद आता है जब अचानक से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अनाउंसमेंट किया था नोटबंदी को लेकर, उस वक्त किस तरीके से लोगों का रिएक्शन सामने आ रहा था, क्योंकि एटीएम के बाहर लगातार लंबी लंबी कतारों में लोग खड़े हो रहे थे अपने नोट को बदलवाने के लिए। लेकिन फिलहाल इस समय पर ऐसा कोई पैनिक नहीं है, क्योंकि समय सीमा तय कर दी गई है, 30 सितंबर तक आप अपने 2000 रुपए के नोट को बदलवा सकते हैं। रिएक्शन जरूर दीजिएगा।